अगर आप आठ घंटे की नींद लेते हो तो आप अपने जीवन का एक तिहाई हिस्सा तो सोने में ही गुजार दिए। अगर आपकी आयु साठ की उम्र है तो आप बीस साल तो अपना सोने में गुजार दिए, है ना? नहीं, आइए इसको समझते हैं दूसरे नज़रिए से। स्लीप एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, इस पर रिसर्चेज भी हो चुकी हैं और कॉमन सेंस भी हम लगा सकते हैं। ये हमारी रिकवरी के लिए, फिजिकल रिकवरी के लिए, मेंटली हम लोग एग्जॉस्ट हो जाते हैं उसको रिकवरी के लिए, हम लोग की लर्निंग को सेटल डाउन करने के लिए, स्ट्रेस एंग्जाइटी मैनेज करने के लिए, ओवरऑल हेल्थी रहने के लिए, हमारे वेल बीइंग के लिए स्लीप एक बहुत नेसेसरी फैक्टर है। और आज रिसर्चर साइंटिस्ट चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं छः से आठ घंटे की स्लीप रिक्वायर्ड है। इन सबों में अगर हम लाइफ का कुछ हिस्सा डेडिकेट कर देते हैं अपने गोल को, अपने स्लीप को प्रायोरिटाइज ना करके, देन इट्स फाइन. लेकिन अगर हम दूसरा नज़रिया देखें तो अगर हम एक वेल बीइंग आठ घंटे की नींद ले रहे हैं तो इससे फ़ायदा क्या है? हम लोग का जो माइंड है वो बस इतना सोचता है कि यार एक तिहाई तो हम सोने में गुजार दिए। स्लीप का डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है आपके हेल्थ और लॉन्जेविटी पे। अगर आप अपना हेल्थ के बॉक्सेस टिक कर पाओगे जिसमें स्लीप एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है, तो आप अपनी एज बढ़ा सकते हो सिंपली 10, 20, इवन 30 साल से, अगर आपके स्लीप के साथ आपकी डाइट, आपके एक्सरसाइज, हाइड्रेशन, आप हाइड्रेटेड है, ये ये सारे पॉइंट्स अगर आप कर रहे हैं अपने लाइफ में तो आप अपनी लाइफ बिल्कुल हेल्दियर, हैप्पियर में हो सकता है बिना डिजीज़ फ्री आप अपनी लाइफ जिएं। हम लोग ये कंसिडर करना भूल जाते हैं कि स्लीप हमारी जीवन बढ़ा रहा है, हमारी आयु बढ़ा रहा है, तो वो डायरेक्टली इम्पैक्ट कर रहा है हमारे गोल्स को। तो जो हम अचीव करेंगे उसको हम लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए इंजॉय कर पाएंगे, वो भी हेल्दी होके और हैप्पी होके और ज़्यादा लोगों के साथ। इसलिए स्लीप एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है आज के टाइम में। तो ये नज़रिया भी समझना होगा कि हम लोग ये सोच के कि एक तिहाई हिस्सा तो हम हटा लेंगे अपने जीवन की, लेकिन सपोज कर लो अपने बॉडी का ख्याल रख रहे हो विथ प्रॉपर न्यूट्रिशन, एक्सरसाइज और रिकवरी में स्लीप के लिए, ठीक है, ये सब आप कर रहे हो। अब जहां आपकी आयु साठ की होने वाली थी, सत्तर की होने वाली थी, वहीं आपकी आयु अब अस्सी और नब्बे की हो जाएगी। तो अब आप जब एक तिहाई करेंगे तो आप नेट आपका आया, अब आप पच्चीस तीस साल सोएं, लेकिन आपका आयु भी उतना ही बढ़ गया। तो ये दोनों एक तरह से बैलेंस हो जाता है। तो don't sacrifice your health, don't sacrifice your sleep. Healthier Jio, happier जियो, अपने गोल्स पे भी फोकस करो, लॉन्गर जियो। स्लीप करने के बाद जो हमारे पास सोलह घंटा दिन का बच रहा है उसको हम इतना ऑप्टिमाइज कर लें कि सारा काम हम सोलह घंटे में इतने इंटेंसिटी के साथ करें कि हमको नींद भी अच्छी आए और हमारे गोल्स भी अचीव हो पाएँ। लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ स्लीप आपका स्ट्रेस लोअर करता है, एंग्जाइटी लोअर करता है, मेंटली आप हेल्दी करते हैं। लेकिन हज़ारों साल पहले आयुर्वेदा में भी कुछ लिखा गया है नींद के बारे में, और नींद एक उपस्तंभ है। उपस्तंभ यानी सब पिलर। हम लोग का बॉडी का मेन तीन पिलर होता है, वात, पित्त और कफ, और उसको बैलेंस करने के लिए उसके सब पिलर्स हैं, वो हैं आहार, निद्रा, ब्रह्मचर्य। आयुर्वेदा में निद्रा को लेके क्या कहा गया है विथ रेफरेंस अष्टांग हृदय चैप्टर सेवन श्लोक नंबर 53 निद्रा अयत्यम सुखम दुखम पुष्टि कार्श्यम बलाबलम वृष्टा क्लीबता ज्ञान मज्ञानम जीवितम न च। इसका मतलब इसमें निद्रा की, नींद की प्रधानता बताई जा रही है, जिसमें ये कहा जा रहा है हमारा सुख दुख, शरीर की पुष्टि, शरीर का पोषण, वो होता है नींद से। हम लोग बल अबल, हम लोगों की स्ट्रेंथ और वीकनेस डिपेंड करती है नींद पे। वृक्षता क्लीनता, हमारी फर्टिलिटी इनफर्टिलिटी, ज्ञान अज्ञान, हमारा मेंटल एबिलिटी, सोचने समझने की ability, critical thinking, rational thinking, logical thinking, हर चीज़ डिपेंड करती है नींद पे। अगर आप अपनी नींद कम करोगे तो आप नोटिस करोगे कि आपकी आईक्यू ड्रॉप हो जाती है, आप उतनी एफिशिएंटली नहीं सोच पा रहे हो, डिसीजन ले पा रहे हो, आप ज़्यादा इरिटेटेड रहोगे, इमोशनल डिसीजन सही से नहीं ले पाओगे, ईजिली इमोशनल हो जाओगे। अगर आप वर्कआउट करते हो तो आपका वर्कआउट अच्छा नहीं होगा। स्लीप एक इतना बड़ा फैक्टर है जिसको अगर हम लोग सही कर लिए तो हम लोग का ओवरऑल लाइफ में बहुत अच्छे चेंजेस देखने को मिलेंगे। और इतना ही नहीं, हमारी जीवन और मृत्यु निर्भर करती है हमारी निद्रा पे, और ये कहता है आयुर्वेदा। इसके साथ साथ कई लोग इसको मजाक में लेंगे कि नहीं मैं तो भाई खूब सोऊंगा नौ दस बारह घंटा, वो भी सही नहीं है। अप्रॉक्स हम लोग को सात से नौ घंटा टारगेट करना चाहिए, जिसमें आठ घंटे एटलीस्ट सबको हिट करना चाहिए। इसके साथ अदर फैक्टर अगर आप ध्यान में रख लेते हैं, आप डेफिनेटली अपने आप को बहुत हद तक डिजीज से बचा पाएंगे, लॉन्जेविटी पे अपने फोकस कर पाएंगे, आप अपनी लाइफ फुलेस्ट तक जी पाएंगे, अपने गोल्स को अचीव करते हुए, अपनी हेल्थ को अच्छा रखते हुए, अपने लोगों के पास रहते हुए। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं, डिसीज़न आपका है। खुद से सोचिए और सब्सक्राइब करिए ऐसे ही कंटेंट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।